हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका exam knowledge by Raj YouTube channel में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम SSC CHSL 2023 के टीयर 1 की कट ऑफ को देखेंगे कि expected cut off क्या जा सकती है, ठीक है। तो कितने मार्क्स पे जो है आपका सिलेक्शन हो सकता है, कितने मार्क्स पे आप टीयर 2 में क्वालिफाई कर जाएंगे। वीडियो को कम्प्लीटली देखना और, अ, जो जो पॉइंट्स, जो जो फैक्टर्स मैं आपको बताऊंगा उन पॉइंट्स को, उन फैक्टर्स को आपको ध्यान से समझना है। गाइस कट ऑफ जो है आपकी हाई जाने वाली है। मैं ये बिल्कुल भी इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूँ कि भाई इतने पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा या इतने, ये इतने नंबर आएंगे तो बस हो जाएगा, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है, कट ऑफ थोड़ी सी हाई जाएगी। वीडियो को आप पूरा अच्छे से देखना, अच्छे से समझने की कोशिश करना और देखना कि आपका स्कोर कितना हो रहा है, ठीक है। तो इसमें हम कंप्लीट जो, अ, कट ऑफ एनालिसिस है वो देखेंगे, ठीक है। और जो फैक्टर्स मैं बताऊंगा उनको थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। चलिए वीडियो में अब आगे चलते हैं। देखो गाइस, किसी भी कट ऑफ को बताने से पहले आपने मेरी पिछली वीडियोस के भी एनालिसिस नहीं देखे हैं तो आप उनको देख लेना। मैं सबसे ज़्यादा इन फैक्टर्स को कंसीडर करता हूँ। ये जो चार फैक्टर्स हैं या तीन फैक्टर्स आप मान सकते हैं इसमें, ये सबसे ज़्यादा आपकी कट ऑफ को अफेक्ट करते हैं। इनके अलावा कोई आपकी कट ऑफ को अफेक्ट नहीं कर पाता है। सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स हैं ये चार ही हैं। उसमें से देखिए पहला फैक्टर जो है आपकी वैकेंसीज़ का आता है, ठीक है। वैकेंसीज़ कितनी है आपकी अप्रोक्सीमेटली 1600 के आसपास है। तो गाइज सबसे ज़्यादा जो आपकी कट ऑफ को बढ़ाने का ज़िम्मेदार है वो ये है, ठीक है, ये फैक्टर कौन सा वाला, वैकेंसी वाला। दूसरा देखिए आपके एप्लीकेशन जो है 32 लाख के आसपास एप्लीकेशन हुए। अटेंडेंस आप देख लें तो ये इंपॉर्टेंट, अगला इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जो अटेंडेंस रही है वो 13,75,000 स्टूडेंट्स की रही है। उसके बाद exam level easy to moderate रहा है, ठीक है। एग्ज़ाम लेवल में कोई ऐसा चेंज नहीं आया। लेकिन आप यहाँ पे देखिए, इस अटेंडेंस को देखिए और इन वैकेंसीज़ को देखिए तो दोस्त यहाँ से आपको डिफरेंस साफ-साफ नज़र आ रहा होगा, कितना ज़्यादा डिफरेंस है, कितना ज़्यादा कंपटीशन है, कितना टफ, कितनी हाई जो कट ऑफ जा सकती है, कितना टफ जो है सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो गाइज देखिए यहाँ पे अगर मैं 13 लाख या 14 लाख को कंसिडर ना करूँ, यहाँ पे जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, सीरियस एस्पिरेंट्स जो हैं, सीरियस जो सीरियस एस्पिरेंट्स है वो तकरीबन दोस्तों 1 लाख के आसपास आपको सीरियस एस्पिरेंट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। जो आपको सीजीएल भी दे रहे होंगे, बाकी एग्ज़ाम्स भी दे रहे होंगे, सीपीओ भी दे रहे होंगे, ठीक है, दिल्ली, आ, दिल्ली पुलिस की भी तैयारी करेंगे, मतलब जिस अलग-अलग तरीके के जो, अ, स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे इन 1 लाख में। यानी आपका जो कंपटीशन है तकरीबन इन ए-, 1 लाख स्टूडेंट्स से है। तो आप यहाँ पे मान सकते हैं कि सिक्सटी के सिक्सटी मतलब एक स्टूडेंट्स और अब माने यहाँ पे कि जो एक सीट के तकरीबन साठ बच्चे लड़ रहे हैं, ठीक है, ऐसा ही है, तकरीबन साठ बच्चे जो है आपको एक स्टूडेंट एक सीट पे लड़ते हुए मिल जाएंगे, एक सीट पे जो है कंपटीशन करते हुए मिल जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि कितना गुना जो है कंपटीशन यहाँ पे बढ़ चुका है, तकरीबन साठ गुना कंपटीशन है। तो वैकेंसी या जॉब लेना कितना टफ होगा, ठीक है, कितना अच्छा स्कोर आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप क्लियर हो गया होगा कि जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो फैक्टर निकल के आ रहा है वो यही है गाइस कि आपकी वैकेंसीज बहुत कम है, आपकी कट ऑफ थोड़ी हाई जाएगी, ठीक है। चलिए अगले स्लाइड पे चलते हैं। उसके बाद देखिए जो सब इम्पोर्टेंट फैक्टर निकल के आता है वो ये एवरेज का निकल के आता है, ठीक है। तो एवरेज में अपन देख लेते हैं कि जो एवरेज बच्चा जो स्कोर कर रहा है वो कितना कर रहा है, ठीक है। तो एवरेज अटैम्प्ट जो कर रहा है स्टूडेंट वो चौहत्तर सौ से बयासी अटैम्प्ट करके आया है। उसमें से हम एवरेज मान के चलते हैं कि इतने स्टूडेंट इतने क्वेश्चंस जो है स्टूडेंट गलत कर देता है, ठीक है। तो चार से छः क्वेश्चंस रॉन्ग लेके चल रहे हैं। एवरेज जो स्कोर निकल के आ रहा है वो एक सौ छत्तीस से एक सौ बयालीस निकल के आ रहा है। अब आप कहोगे कि भैया इतना ज़्यादा एवरेज स्कोर कैसे आ रहा है, तो गाइज़ ये जो डेटा लिया ये यूट्यूब के एनालिसिस, यूट्यूब पे जो पोल वगैरह होते हैं वहाँ से लिया और जो वेबसाइट्स हैं वहाँ से मैंने डेटा लिया। तो ये गाइज़ आपका इतना एवरेज स्कोर आएगा ही क्योंकि अच्छे स्टूडेंट्स का जो है डेटा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ओवरऑल जो तेरह लाख स्टूडेंट ने दिया तो उनका भी एवरेज स्कोर यही आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ ये है कि ऑन एन एवरेज स्टूडेंट जो है इतना स्कोर कर रहा है जो अच्छा स्टूडेंट है वो, ठीक है। अब बात करते हैं कट, आ, फिर उसके बाद देखिए एक और यहाँ पे चीज़ है, एवरेज इंक्रीज जो नॉर्मलाइजेशन में आपको देखने को मिलेगा तकरीबन दस मार्क्स का मिलेगा, ठीक है। तो इस दस मार्क्स का मैं क्या लेके चल रहा हूँ, एवरेज लेके चल रहा हूँ। दस बारह बारह पंद्रह नंबर भी बढ़ सकते हैं या सात आठ नंबर भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी कौन सी शिफ्ट में है, कैसी शिफ्ट आपके कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, ठीक है, कैसा उस शिफ्ट का जो है नॉर्मलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया, हम एवरेज लेके चल रहे हैं दस मार्क्स का, ठीक है। अब अपन कट ऑफ देखते हैं, ठीक है, अगली स्लाइड पे। तो देखिए गाइस ये है आपकी कट ऑफ निकल के आती है। यहाँ पे देखो यूआर की कट ऑफ 148 निकल के आ रही है। अच्छा एक चीज़ का और ध्यान रखना है आपको, इसमें प्लस माइनस फोर का मार्जिन लेके चलना है, जो मार्जिन मैंने लेके एनालिसिस किया है। तो इसमें प्लस माइनस फोर आपका हो सकता है, ठीक है। प्लस माइनस फोर यानी डेढ़ सौ के पार भी आपकी कट ऑफ जा सकती है, इसमें कोई संदेह नहीं है बिल्कुल भी कि आप ये सोचें कि 150 जाएगी ही नहीं या ऐसा हो नहीं सकता। आराम से हो सकता है गाइस, क्योंकि वैकेंसीज आपकी सिर्फ और सिर्फ सोलह सौ हैं, ठीक है। सोलह सौ कितनी सी होती है, सोलह सौ वैकेंसी, ठीक है। ये बिल्कुल आपको जो है रैंक होल्डर बनना पड़ेगा तब जाके आपको एक सीट मिलेगी सी एच एस एल में। तो समझ सकते हैं कितना ज़्यादा स्कोर आपको करना पड़ेगा, कितना अच्छा स्कोर होना चाहिए। तो एनीवे यहाँ पे देखिए जो कट ऑफ में निकल के आ रही है अपनी उसमें यू आर की 148, ओबीसी की 145, ईडब्ल्यूएस की 143, एससी की 130, एसटी की 118 और ईएसएम की है 93। ठीक है, ईएसएम की आप दस बा इसमें मतलब चेंजेस हो सकते हैं, ये प्लस माइनस फोर की जगह प्लस माइनस एट भी हो सकता है। ठीक है, तो इसमें जो है मार्जिन कम होगा क्योंकि इसके डेटा इतना ज़्यादा मिलता नहीं है। ठीक है, उसके बाद आप देखिए ये आपकी कट ऑफ निकल के आ रही है, तो दोस्तों आपका स्कोर इसके आसपास बन रहा है। अगर इसके आसपास बन रहा है तो टीयर टू की अपनी तैयारी को एकदम जारी रखिए। ठीक है, अगर इससे कम बन रहा है तो भी अपनी तैयारी जारी रखिए। ठीक है, तैयारी आपकी वेस्ट नहीं जाएगी, आपको कहीं ना कहीं उस तैयारी का फ़ायदा होगा, लेकिन आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखेंगे। और हाँ, अगर आपका स्कोर इनसे दस नंबर कम है, दो पाँच नंबर कम है, आठ नंबर कम है, तो दोस्तों आपको थोड़ी सी कोशिश करनी है कि इस पर इतना रिलाई रिलाई नहीं करना, अगले अपने अगले एग्ज़ाम की तैयारी आपको करनी है। ठीक है, तो ये जो कट ऑफ है ये आप कट ऑफ फिर से नोट कर लीजिए, 148, 145, 143, 130, 118, 93। ठीक है, तो यहाँ पे प्लस माइनस फोर का आपका मार्जिन है, प्लस माइनस फोर एरर हो सकता है कट ऑफ में। ठीक है, तो इसको आप नोट करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जब आपकी कट ऑफ आए आप मैच कर लेना। ठीक है, सो मेरी तरफ से ये कट ऑफ की वीडियो रही। This is all in this video. Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।